नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका heart and mind power YouTube channel पर। सो, दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स लेके आया हूं मैं आपके लिए, बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन आंसर्स है, लास्ट तक वीडियो को देखना। और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर लेना ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन है कि पारादीप बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? पारादीप बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ओडिशा। ओडिशा में स्थित है पारादीप बंदरगाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों गोंड। गोंड भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। क्वेश्चन नंबर तीन है, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? उस्ताद बिस्मिल्लाह खान किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो इसका सही आंसर है दोस्तों शहनाई। शहनाई से संबंधित है। नेक्स्ट है, गाय के दूध में हल्का पीलापन किस कारण होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कैरोटीन। कैरोटीन के कारण। छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो इसका आंसर है दोस्तों विटामिन सी। विटामिन सी निकल जाता है छिली हुई सब्जियों को धोने से। क्वेश्चन नंबर छह है दोस्तों, संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों बेसबॉल। बेसबॉल अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है। नेक्स्ट है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद। ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है। नेक्स्ट है दोस्तों, वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? तो इसका आंसर है दोस्तों तीन सौ बत्तीस मीटर सेकंड। तीन सौ बत्तीस मीटर सेकंड। क्वेश्चन नंबर नौ है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? महात्मा गांधी जी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस। पोस्ट ऑफिस के लेखक कौन हैं? तो इसका आंसर है दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर पोस्ट ऑफिस ऑफिस के लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, बंगाल विभाजन की घोषणा किस वर्ष की गई थी? बंगाल विभाजन की घोषणा किस वर्ष की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ पाँच में, लॉर्ड कर्जन द्वारा उन्नीस सौ पाँच में। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो इसका आंसर है दोस्तों अरावली। अरावली भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो आंसर है दोस्तों बोधगया बिहार में। बोधगया बिहार में। क्वेश्चन नंबर चौदह है, पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तो आंसर है दोस्तों तमिलनाडु। तमिलनाडु। नेक्स्ट है, बंगाल का शोक किस नदी को कहते हैं? बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों दामोदर।
क्वेश्चन नंबर सोलह है दोस्तों, डॉपलर डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? तो आंसर है दोस्तों ध्वनि से, ध्वनि से डॉपलर प्रभाव संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, माओरी जनजाति कहाँ पाई जाती है? माओरी जनजाति कहाँ पाई जाती है? आंसर है न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड में माओरी जनजाति पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर है दोस्तों पांच सौ पैंतालीस, पांच सौ पैंतालीस। भारत रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न पुरस्कार की शुरुआत हुई थी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है दोस्तों, पुस्तक अर्थशास्त्र का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों राजनीति से, राजनीति से। क्वेश्चन नंबर बाईस है, एक फुटबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? एक फुटबॉल टीम में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, तो आंसर है दोस्तों ग्यारह। क्वेश्चन नंबर तेईस है, कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों काली मिट्टी, काली मिट्टी कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, लंदन किस नदी के किनारे पर स्थित है? लंदन किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो आंसर है दोस्तों थेमस, थेमस नदी के किनारे पर। नेक्स्ट है, हल्दी घाटी का युद्ध कब और किसके बीच लड़ा गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर और महाराणा प्रताप के बीच, पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर और महाराणा प्रताप के बीच। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों एसिटिक, एसिटिक अम्ल, एसिटिक अम्ल। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कोशिका की खोज कब और किसने की थी? कोशिका की खोज कब और किसने की थी? तो इसका आंसर है दोस्तों रॉबर्ट हुक, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक ने। नेक्स्ट है, माचिस की तीली के आगे क्या लगा होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लाल फास्फोरस, लाल फास्फोरस। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो दोस्तों आंसर है आंत, आंतें प्रभावित होती है। पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी पेनिसिलिन की खोज। तो दोस्तों अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी ही बहुत सारी नॉलेजेबल वीडियोस हम लेके आने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।